उत्तर प्रदेश की नब्ज टटोलने के लिए आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत की पाठशाला कानपुर में शुरू हो चुकी है। हम आपको दिखाना चाहेंगे, ये कानपुर का नारायणा इंस्टीट्यूट है, जहां पर मोहन भागवत सात दिन के प्रवास पर आए हुए हैं। इस दौरान पूरे उत्तर भारत के कई संघ के जितने पदाधिकारी हैं सब यहां पर आएंगे और यहां पर मंथन चलेगा। आपको दिखाना चाहेंगे, ये वही नारायणा इंस्टीट्यूट है पनकी में स्थित, जहां पर मोहन भागवत इस समय समीक्षा बैठक कर रहे हैं, जो संघ के लोग हैं उनसे बातचीत कर रहे हैं। आपको बताएं कि इससे पहले तीन साल पहले भी कानपुर में मोहन भागवत की पाठशाला आयोजित हुई थी दो हज़ार सोलह में, जिसके कई सकारात्मक परिणाम देखने को मिले थे। और आपको बताएं कि ये जो सियासी मोर्चा है उत्तर प्रदेश का, उसको लेकर रणनीति तैयार की जाएगी। देखा जाएगा कि उत्तर प्रदेश की सियासी हाल क्या है। और आपको ये भी बताऊं कि सुरक्षा व्यवस्था की अगर हम बात करें तो मोहन भागवत के प्रवास को लेकर यहाँ पर व्यापक इंतजामात किए गए हैं। आप देख सकते हैं कि एलआईयू की टीम और कई पैरामिलिट्री फोर्स को भी यहाँ पर अलर्ट किया गया है। जो नारायणा के और भी ब्रांचेस हैं इंस्टीट्यूट की जो यहाँ से लगी हुई हैं, जहाँ पर प्रवास कर रहे हैं मोहन भागवत आरएसएस प्रमुख, वहाँ पर भी फोर्स को तैनात किया गया है। हैवी व्हीकल्स के लिए रूट भी डाइवर्ट किया गया है। तो यहाँ पर जो उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें, मोहन भागवत का जो ये प्रवास है ये काफ़ी महत्वपूर्ण माना जा रहा है, चूँकि लोकसभा चुनाव से पहले एक तरह से मंथन के रूप में इसको देखा जा रहा है। और ख़ास बात यह है कि इस मंथन में राम मंदिर की तपिश का भी पैमाना देखा जाएगा, चूँकि देश भर के जो कोने-कोने से हिंदुत्ववादी और जो आरएसएस से जुड़े हुए लोग हैं वो सब आएंगे, यहाँ पर समीक्षा होगी। और जिसका ऐलान प्रयागराज में जो इकतीस जनवरी और एक फरवरी को होने वाली धर्म संसद में यहाँ से मंथन के बाद मोहन भागवत वहाँ पर ऐलान करेंगे। वो देखना दिलचस्प होगा कि आखिर उत्तर प्रदेश की राजनीति की दशा और दिशा क्या होगी। मैं रजनीश दीक्षित, etv bharat, कानपुर।